नागपुर जिले के हिंगना तहसील के साथ गाउं ग्राम पंचायत में दिनांग 24-4-2023 को उच्चन्याले के आदेशा नुसार 336 परिवारों में से मात्र 115 लोगों ने सुप्रीम कोट के इस्ट्रे की पूर्ती की है कोट 6 जुन 2023 तक बाकी सभी लोगों के घर पुलीस ने बेघर कर दिया है इस गाउं में 10-15 साल से लोग आर्थिकिस्तिती खराब होने के कारण सरकारी जमीन पर कबजा कर रहे थे भारत के माननी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने लोगसभा में घोशना की कि 2022 तक हर गरीब को घर दिया जाएगा इसलिए हर गरीब वर्ग उमीद लगाए बैठा था सालगाओं के गरीब वर्ग को भी उमीद थी कि हमें भी मध्याहन 2023 में मकान मिल जाएगा उनका पूरा परिवार सडकों पर है और इसके लिए सरकार और प्रशासन जिम्मेदार है उनके लिए वेकलपिक स्थान उपलब्द करा कर जब तक सरकार उनके लिए वेकलपिक स्थान नहीं करती तब तक सभी बेखर गरीब सविधान चौक नागपूर में निवास करेंगे एवं नागपूर के पालक मंत्री देवेंद्र फणनविस से न्याय चाहते हैं महाराज टीवी 24 के लिए बिरो रिपोर्ट नागपूर सबसे अलग दिखेगी आपकी पसंद कृष्णा मेंज इनियन होया इंडो वेस्टन स्टायल में अलग कृष्णा मेंज हम से सस्तक कोई न बेचे दूले राजा की पसंद कृष्णा मेंज हमारे यहाँ कोट पैंट, कुर्टा पैजामा, जैकेट, शेरवानी, शेर्ट जीन्स सब कुछ एग इच्छत के नीचे कोट पैंट 3050 से लेकर 20,000 तक कुर्टा पैजामा 500 से लेकर 2000 तक हमारा पता कृष्णा मेंस नंगापुतला चौक, जाकनाथ रोड, गांधी बाग नाकपुर